Hey everyone, welcome back. आज मैंने बनाया patta gobhi की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और झटपट बनने वाली सब्ज़ी। इस तरह से ना आप लोगों ने patta gobhi कभी नहीं बनाया होगा तो ट्राई ज़रूर करें। ये मेरी मम्मी की रेसिपी है, वो बनाया करती थी दिन में राइस के साथ। तो सबसे पहले इसके लिए हमें सरसों का तेल लेना है। इसे सरसों के तेल में ही बनाएं, जैसे तेल गर्म हो जाए जीरा डालें। लंबे पीस में इस तरह से हरे मिर्चें डालना है, नौ दस हरे मिर्चें डालें। आप मिर्चे की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, इसी का फ्लेवर आता है जब हम इस सब्जी को खाते हैं ना। और इसके लिए तच-, patta gobhi ना ताज़ा लेना है, बिल्कुल ताज़ा हो, सॉफ्ट हो। इसकी सब्ज़ी सूखा यानी ड्राई ही बनाया जाता है। बनने में सिर्फ दस से पंद्रह मिनट लगेगा, बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा सब्जी मसाला। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत कम मसालों में इसे बनाया जाता है। आप चाहे तो मसाले स्किप भी कर सकते हैं, बिना मसाले के भी ना ये बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। इसे बहुत कम पकाया जाता है, बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। सिर्फ दस से पंद्रह मिनट पकाएं ढककर, चाहे खुले भी पका सकते हैं। बीच में एक दो बार चला लें। इसे सूखा ही बनाया जाता है। और इसे आप राइस के साथ गर्मा गर्म सर्व करें, साथ में दाल बनाएं या जब जो भी ग्रेवी वाली आप सब्जी चाहते हैं वो बना सकते हैं। तो एक बार ट्राई ज़रूर करें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। एक बार इस तरह से आप patta gobhi की सब्ज़ी बनाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। बहुत आसान रेसिपी है और बहुत यूनिक रेसिपी है। तो फिर मिलते हैं एक new recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.